बरसात के दिनों में जिला सोलन में स्क्रब_टाइफस के मामले देखने को मिलते हैं। इन दिनों खेतों में पाए जाने वाले माइट से खेतों में कार्य करते समय किसानों को इससे स्क्रब_टाइफस का संक्रमण होने का खतरा रहता है, जिसे लेकर स्वास्थ्य विभाग पहले ही अलर्ट हो गया है। विभाग ने पहले ही एहतियात के तौर पर जिले के सभी संदिग्ध मरीजों के सैंपल एकत्र किए थे, जिनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है। जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर अमित रंजन ने बताया कि स्क्रब_टाइफस बरसात में खेतों में माइट से उत्पन्न होने वाला रोग है। इस रोग में तेज बुखार, बदन दर्द होता है। उन्होंने कहा कि जिला में इस तरह के लक्षण वाले मरीजों के सैंपल एकत्र कर जाँच के लिए भेजे गए थे, लेकिन राहत की बात यह है कि इन सभी की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। उन्होंने लोगों से खेतों में पूरे कपड़े पहनकर कार्य करने का आग्रह किया है। साथ ही खेत से आने के बाद नहाने की भी अपील की है, जिससे कि आक्रमण से बचाव हो सके।
स्क्रब_टाइफस जो है वो बरसात के मौसम में, मतलब जो ग्रास कटिंग सीज़न है, इसके साथ ये इलनेस कोइंसाइड करती है। ये एक बैक्टीरियल इलनेस है, एक बैक्टीरिया से होती है। बचाव क्या है कि घास में काम अब करना पड़ रहा है, कोई बात नहीं, लेकिन अपने फुल कपड़े, पूरा बदन जो है उसको कवर करके जाएँ और घास में काम करें अपना नॉर्मली जो भी करना पड़ता है, और आकर के इमीडिएटली बाथ ले लें, पूरा अच्छे से स्नान कर लें, तो उससे आपका जो है एक तो उससे बचाव हो जाएगा। फिर भी अगर किसी को फीवर होता है तो फीवर इमीडिएटली उसको हॉस्पिटल आना चाहिए।